हेलो, आज हमारी कहानी दो लड़कों की है तो चलिए जानते हैं क्या है कहानी। इस कहानी में दो बच्चे हैं, दोनों एक ही कक्षा और एक ही स्कूल के बच्चे हैं। दोनों बच्चों को बाहर घूमने का बहुत शौक है। वो हर हफ़्ते कहीं ना कहीं जाते हैं। इस बार उन्होंने जंगल में जाने का प्लान किया। जब वो जंगल की तरफ़ जा ही रहे थे, जंगल के खूबसूरत पेड़ पौधों को देखकर वे भूल गए कि वे जंगल में जाते जाते अंदर घुस गए हैं। और जब उन्हें याद आया कि वे तो अंदर आ गए हैं बहुत, तब उन्हें ये भी याद आया कि इस जंगल में तो बहुत सारे जानवर हैं जो उन्हें खा सकते हैं। तभी चलते चलते उन्हें सामने से एक भालू दिखा। अब उन्हें समझ नहीं आया कि वे क्या करें। दोनों बच्चों में से एक बच्चा पेड़ पर चढ़ना जानता था, लेकिन दूसरा नहीं जानता था। जो पेड़ पर जाना जानता था वो फटाफट पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन जो दूसरा बच्चा था उसे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता था। लेकिन उसे याद आया कि उसे स्कूल में पढ़ा है कि भालू जो है वो मरे हुए इंसान नहीं खाता है, तो उसने फटाफट वो ज़मीन पर लेट गया। और जैसे ही भालू उसके पास आया उसे सूंघने के लिए, उसने अपनी साँसें बंद कर ली और भालू को लगा कि ये कोई मृत आदमी है। जैसे कि भालू मृत लोग तो खाता ही नहीं है। वो उसको सूंघ कर वहाँ से चला गया। जब वो वहाँ से चला गया तो पहला दोस्त नीचे उतर के आया और उसने अपने दोस्त से पूछा, भालू तुम्हें सूंघ कर चला गया? कुछ कह रहा था क्या कान में? तो दूसरे दोस्त ने बोला, हाँ, वो यही कह रहा था कि जो आपके झूठे दोस्त होते हैं ना, उनसे दूर रहना चाहिए। वेल, कहानी यहीं ख़त्म होती है। कहानी से ये शिक्षा मिलती है, जो लोग हमारे दुख सुख में काम आते हैं वही हमारे सच्चे दोस्त होते हैं। जो पीठ दिखाकर चले जाएं वो दोस्त नहीं होते हैं, उनसे हमें दूर रहना चाहिए। आशा करती हूँ आपको मेरी कहानी पसंद आई होगी। अगली बार फिर मिलूंगी नई कहानी के साथ। तब तक धन्यवाद, शुभ दिन।